चलिए ये क्वेश्चन JEE MAIN 2022 का है। देखिए इस क्वेश्चन में क्या क्या अपने को गिवन है। बोला है if the line, if the two lines, L one line अपने को गिवन है, एल टू लाइन गिवन है, बोला है आर perpendicular. तो देखिए perpendicular वाले कॉन्सेप्ट से यहाँ से अपन अल्फा फाइंड कर सकते हैं। ओके, बोला है then the angle between the line L two, उसके बाद, अ, L two and L three के बीच का एंगल अपन फाइंड कर लेंगे। मतलब सिंपल सा क्वेश्चन है, चलिए इसको करते हैं। सबसे पहले <clears throat> अपने पास जो लाइन है, फर्स्ट लाइन, फर्स्ट लाइन क्या है अपने पास, x minus two upon three, y plus one upon minus two और z minus two upon zero. ये आपका लाइन वन है। लाइन टू देख लीजिए, ये क्या है, x minus one upon one और इसमें से टू अगर कॉमन लेते तो क्या आ जाएगा, ये ये आ जाएगा आपका y plus three by two upon alpha by two और z plus five by two. इसने बोला दोनों perpendicular है। अगर ये perpendicular है तो इसका जो डॉट प्रोडक्ट होगा डायरेक्शन रेशियो का <clears throat> वो जीरो होना चाहिए, ठीक है, क्योंकि L1 ये आपका L2 है, बोला है perpendicular टू L2, तो यहाँ से three into one plus minus two into alpha by two plus zero into two equals to zero कर दोगे, तो यहाँ से अल्फा का वैल्यू अपने को मिलेगा थ्री के इक्वल, ठीक है। अल्फा का वैल्यू थ्री आ गया, यानी कि सेकेंड लाइन का डायरेक्शन रेशियो अपने को मिल गया। ये जो लाइन टू है L2, इसका डायरेक्शन रेशियो कितना कितना आ गया, एक तो था वन, फिर अल्फा बाई टू यानी कि थ्री बाई टू और टू, ठीक है। और एक एल थ्री लाइन है, ठीक है ना, एल थ्री लाइन जो अपने को गिवन है, तो एल थ्री लाइन का जो डायरेक्शन रेशियो है, यानी कि इस वाले को अपन थोड़ा सिंप्लीफाई कर लेते हैं अच्छे से, तो ये क्या हो जाएगा, x minus one upon minus three, minus common ले लिए क्योंकि x, y और z का कोफिशिएंट वन बनाना होता है। अब यहाँ से क्या हो जाएगा, y minus one by two upon minus two और z by four. तो इसका जो डायरेक्शन रेशियो होगा वो क्या होगा, माइनस थ्री माइनस टू और फोर होगा, चलेगा, ठीक। तो अब अपन लिख लेते हैं, दूसरे लाइन का आ गया माइनस थ्री माइनस टू और four, minus three minus two and four, ठीक है। इसके बीच का एंगल अपने को फाइंड करना है, कर लिया जाए।
तो कॉस थीटा इक्वल्स टू लिखेंगे कितना आ जाएगा, माइनस थ्री, ओके, और फिर minus three plus eight upon square root of square root of twenty nine into square root of twenty nine by four आ जाएगा। तो ये आ गया अपने पास किसके इक्वल, फोर अपॉन ट्वेंटी नाइन के इक्वल। तो यहाँ से कह सकते हैं थीटा इक्वल्स टू आ जाएगा cos inverse four by twenty nine. तो अपने पास जो ऑप्शन है तो cos inverse four by twenty nine नहीं है, सेक इनवर्स है। तो क्या इसी को अपन लिख सकते हैं sec inverse twenty nine by four. तो ये अपना आंसर आ जाएगा। तो इसमें से कह सकते हो आप बी ऑप्शन जो है वो करेक्ट होगा। Okay, thank you.